दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे समसामयिक घटना चक्र द्वारा प्रकाशित जीएस पॉइंटर का जीव विज्ञान का भाग एक। सामान्य अध्ययन के सामान्य विज्ञान खंड में जीव विज्ञान सर्वाधिक महत्वपूर्ण खंड है। आज की वीडियो में आप मुख्य रूप से जीव विज्ञान की शाखाएं, जैव विकास, वर्गिकी, आनुवांशिकता तथा जैव उर्वरकों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में पढ़ेंगे। ये वीडियो सिविल सेवा परीक्षा, विभिन्न राज्यों द्वारा आयोजित की जाने वाली राज्य सेवा परीक्षा के साथ साथ बैंक, एसएससी और रेलवे द्वारा आयोजित परीक्षाओं के लिए विशेष रूप से उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले देखते हैं जीव विज्ञान की प्रमुख उपशाखाओं से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। दोस्तों पहला प्रश्न है, जंतु विज्ञान यानी जूलॉजी अध्ययन करता है। तो जूलॉजी के अंतर्गत जीवित और मृत दोनों प्रकार के जानवरों का अध्ययन किया जाता है। अगला प्रश्न सुमेलन करना है, तो पक्षी, पक्षी आर्निथोलॉजी, वंशागति जेनेटिक्स, पर्यावरण का अध्ययन इकोलॉजी के अंतर्गत और जीवाश्म का अध्ययन पैलियोबायोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। तो ये सही सुमेलन करना है आपको। पक्षियों का अध्ययन आर्निथोलॉजी, वंशागति का अध्ययन जेनेटिक्स, पर्यावरण इकोलॉजी और जीवाश्म का अध्ययन पैलियोबायोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। दोस्तों अगला प्रश्न है कि फूलों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो एंथोलॉजी, एंथोलॉजी कहा जाता है फूलों का अध्ययन। कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहा जाता है? कीट या जो कीड़े होते हैं उनके वैज्ञानिक अध्ययन को एंटोमोलॉजी कहा जाता है। एंटोमोलॉजी कीट विज्ञान का जो है वो नाम है। वह विषय जो जनसंख्या और मानव जाति के महत्वपूर्ण आंकड़ों के अध्ययन से संबंधित है दोस्तों उसे जनांकिकी कहा जाता है। और विभिन्न संस्कृतियों के वैज्ञानिक विवरण के तुलनात्मक अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो ये है जीव विज्ञान की एक शाखा जिसके अंतर्गत विभिन्न संस्कृतियों के वैज्ञानिक विवरण का तुलनात्मक अध्ययन किया जाता है, वो है इथनोलॉजी। अगला प्रश्न है दोस्तों, जैविक जगत में होने वाले कार्य, गुण और पद्धति के अध्ययन के इस ज्ञान को मशीनी जगत में उपयोग करने को क्या कहा जाता है? तो ये है बायोनिक्स। बायोनिक्स के अंतर्गत जैविक जगत में होने वाले कार्य, गुण और पद्धति के अध्ययन को मशीनी जगत में उपयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, पैलियो वनस्पति के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? पादप जीवाश्म का, यानी फॉसिल्स प्लांट्स का अध्ययन पैलियो बॉटनी के अंतर्गत किया जाता है।
रेशम कीट पालन को क्या कहा जाता है? ये है सेरीकल्चर। और मधुमक्खी का उपयोग किया जाता है एपीकल्चर में। तो मधुमक्खी पालन का जो वैज्ञानिक नाम है वो एपीकल्चर है और रेशम कीट पालन को सेरीकल्चर कहा जाता है। सही सुमेलन करना है दोस्तों। फूलों की खेती फ्लोरिकल्चर, फसलों की खेती एग्रोनॉमी, सब्जियों की खेती ओलेरीकल्चर, फलों की खेती पामोलॉजी, पीसीकल्चर, मछली पालन और हार्टिकल्चर फूल और बागवानी का अध्ययन किया जाता है। अगला प्रश्न सुमेलन करना है दोस्तों, लेक्सिकोग्राफी। लेक्सिकोग्राफी को शब्दकोश का संकलन कहा जाता है। फिलोलॉजी भाषा की संरचना और विकास का अध्ययन और इतिहास का अध्ययन होता है। इसके अलावा आइकोनोग्राफी, आइकोनोग्राफी के अंतर्गत प्रतिमाओं और चित्रकला का अध्ययन किया जाता है। तो ये तीनों बहुत ही महत्वपूर्ण है, कठिन भी हैं। एक बार फिर से दोहरा देता हूँ, लेक्सिकोग्राफी के अंतर्गत शब्दकोश का अध्ययन यानी डिक्शनरी का अध्ययन किया जाता है। फिलोलॉजी भाषा की संरचना और विकास तथा इतिहास का अध्ययन। इसके अलावा आइकोनोग्राफी के अंतर्गत प्रतिमाओं और चित्रकला का अध्ययन किया जाता है। विटीकल्चर के द्वारा क्या उत्पादित होता है? तो दोस्तों विटीकल्चर में अंगूर की कृषि का अध्ययन किया जाता है। कीट संवर्धन किसे कहते हैं? कीटों की वृद्धि करने का विज्ञान कीट संवर्धन कहा जाता है। और वर्मीकल्चर में प्रयुक्त कीड़ा या वर्म कौन सा होता है? तो दोस्तों वर्मीकल्चर में प्रयुक्त वर्म जो होता है वो अर्थवर्म या केंचुआ होता है। अगला प्रश्न आइए देखते हैं। तो अगला प्रश्न है दोस्तों, जेरेंटोलॉजी किससे संबंधित है? जेरेंटोलॉजी वृद्धों के अध्ययन से, यानी बुढ़ापे का अध्ययन या वृद्धों का अध्ययन जेरेंटोलॉजी शाखा के अंतर्गत किया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, जेनेटिक्स के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? तो जेनेटिक्स के अंतर्गत आनुवांशिकता और विचरण का अध्ययन किया जाता है। पैडोलॉजी मिट्टी के वैज्ञानिक अध्ययन से संबंधित विज्ञान है। अस्थियों का अध्ययन यानी हड्डियों का अध्ययन किसके अंतर्गत? तो ये है ऑस्टियोलॉजी। और सांप या सर्पों के विषय में जानकारी प्राप्त करना सर्पेंटोलॉजी कहलाता है। दोस्तों फिलाटेलिस्ट क्या होता है? फिलाटेलिस्ट जो है वो डाक टिकट संग्रह करने का जो अध्ययन है वो डाक टिकटों के संग्रह का अध्ययन फिलाटेलिस्ट करता है। अगला प्रश्न है साइकोलॉजी यानी मनोविज्ञान, फिजियोलॉजी, पैथोलॉजी और बैक्टीरियोलॉजी में बेमेल क्या है? तो इसमें बेमेल साइकोलॉजी है, जबकि फिजियोलॉजी, पैथोलॉजी और बैक्टीरियोलॉजी जीव विज्ञान के अंतर्गत शामिल हैं। हाइड्रोपोनिक्स किसे कहते हैं? मृदा विहीन पादप संवर्धन, यानी ऐसा जो पौधों का ऐसा विकास जो मिट्टी के बिना यानी केवल जल और उसमें जो पोषक पदार्थ हैं उनको घोलकर किया जाता है या पौधे उगाए जाते हैं, उसको हाइड्रोपोनिक्स के अंतर्गत शामिल किया जाता है। लिथोट्रिप्सी क्या है? दोस्तों गुर्दे की पथरी को जो है लेजर बीम के द्वारा तोड़ना, वो लिथोट्रिप्सी कहलाता है। अब आइए जैव विकास से संबंधित प्रश्नों को देखते हैं। तो पहला प्रश्न है जैव विकास का, वर्तमान प्रमाण के अनुसार पृथ्वी पर जीव का उद्गम कब हुआ था? तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। वर्तमान प्रमाण के अनुसार पृथ्वी पर जीव का उद्गम हुआ है लगभग दो अरब वर्ष पूर्व। ये है देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये वर्तमान प्रमाण के अनुसार पृथ्वी पर जीव का उद्गम दो अरब वर्ष पूर्व हुआ था। पृथ्वी पर सबसे पुराना जीव कौन सा है? तो ये है नील हरित शैवाल, ब्लू ग्रीन एल्गी जो है वो पृथ्वी पर सबसे पुराना जीव है। और डार्विन द्वारा प्रस्तुत प्राकृतिक वर्णवाद का सिद्धांत किस पर आधारित है? ये है over production, struggle for existence and variance तथा सर्वाइवल ऑफ the fittest पर आधारित है डार्विन द्वारा प्रस्तुत प्राकृतिक वर्णवाद का सिद्धांत। अगला प्रश्न है दोस्तों, विकासवाद का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? चार्ल्स डार्विन ने विकासवाद का सिद्धांत प्रतिपादित किया था। और जीव विकास यानी इवोल्यूशन को सबसे पहले किसने समझाया था? तो एक प्रसिद्ध जैव वैज्ञानिक हैं लैमार्क, इन्होंने जीव विकास को सबसे पहले समझाया था। विकास के उत्परिवर्तनवाद सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? ह्यूगो डी व्रीज ने। और सही सुमेलन से संबंधित है अगला प्रश्न, इसमें आपको सुमेलन करना है। विकास का सिद्धांत चार्ल्स डार्विन, एक जीन एक एंजाइम की परिकल्पना बीडल और टैटम, ओपरान अवधारणा जैकब और मोनोड की है। विकास का मुख्य कारक क्या होता है दोस्तों? तो विकास का मुख्य कारण प्राकृतिक वरण है। और अगला प्रश्न है, जैव विकास के संदर्भ में सांपों के अंगों का लोप होने को स्पष्ट किया जाता है। यह है अंगों का उपयोग और अनुपयोग किए जाने से। अंगों का उपयोग और अनुपयोग किए जाने से संबंधित है सांपों में अंगों का लोप होना। जैसे ये माना जाता है कि पहले सांपों के पैर होते थे, लेकिन वो पैरों का उपयोग नहीं करता था और धीरे-धीरे कुछ समय बाद उनके जो पैर थे वो समाप्त हो गए। अगला प्रश्न है, भारत की विशाल वन्य बिल्लियों में से वह जिसके बारे में कहा जाता है कि वो हाल में विलुप्त हो गई है, वो है चीता। और आधुनिक मनुष्य के पूर्व का, आधुनिक मनुष्य के हाल का पूर्वज कौन सा मनुष्य है? वो है क्रो-मैग्नान मनुष्य, जो आधुनिक मनुष्य के हाल का पूर्वज है। आर्कियोप्टेरिक्स क्या है? तो जुरेसिक युग का सर्वपुरातन पक्षी, इसको आर्कियोप्टेरिक्स कहा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, आर्कियोप्टेरिक्स जो है वो किसके बीच की योजक कड़ी है? तो आर्कियोप्टेरिक्स जो है वो सरीसृप और पक्षी के बीच की योजक या जोड़ने वाली कड़ी है। मैमथ किसका पूर्वज है? हाथी का पूर्वज है। डायनासोर किस युग में थे? तो ये मैसोजोइक युग में ये एक सरीसृप थे। डायनासोर रहे तो मैसोजोइक युग में सरीसृपों की प्रजाति डायनासोर थी। और देखिए जीवों के विकास यानी एवोल्यूशन के संदर्भ में सही अनुक्रम क्या है? तो अनुक्रम है सालमैंडर, अजगर और कंगारू। ये जीव विकास के संदर्भ में सही क्रम है। अब आइए देखते हैं वर्गिकी से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। जीव विज्ञानियों ने पादप जगत और प्राणी जगत की जातियों को बहुत बड़ी संख्या में ज्ञात किया है और ढूंढ निकाला है तथा पहचान लिया है। संख्या की दृष्टि से अब तक ढूंढे गए और पहचाने हुए जीवों में सबसे अधिक संख्या किसकी है? तो अभी तक कीटों की सर्वाधिक प्रजातियां ढूंढी गई हैं। अगला प्रश्न कथन कारण से संबंधित है। कथन है अमीबा विभंजन द्वारा जनन करता है, ये सही है। और कारण है कि सभी एक कोश की जीव अलैंगिक विधियों से जनन करते हैं। तो दोस्तों ए और आर दोनों सही है और आर ए का सही स्पष्टीकरण या व्याख्या भी है। गर्म रुधिर वाले जंतु कौन होते हैं जो अपने शरीर को तापक्रम को हमेशा एक सा बनाए रखते हैं? दोस्तों गर्म रुधिर वाले जंतु वे होते हैं जो अपने शरीर के तापमान को हमेशा एक समान या एक जैसा बनाए रखते हैं। सही कथन कौन से हैं? तो सही कथन है कि गोल कृमि में कोई परिसंचरण तंत्र नहीं होता, ये सही है। अस्थिल मछलियों में वाताशय आमतौर से विद्यमान होता है और उपास्थिसम मछलियों में निषेचन आंतरिक होता है, ये सही कथन है। अगला प्रश्न है, कुछ आपके पास ऑप्शन है, स्टारफिश, साफिश, पाइप फिश और गिटार फिश में से वह जो मछली नहीं है, तो स्टार फिश मछली नहीं है। रजत मीन, क्रेफिश, जेलीफिश, कैटफिश में से वह जो वास्तविक मछली है वो है कैटफिश। कैटफिश वास्तविक मछली है। अगला प्रश्न है दोस्तों, स्टारफिश, जेलीफिश, डॉगफिश तथा समुद्री घोड़ा में से वह जो वास्तविक रूप से मछली है ये है समुद्री घोड़ा। समुद्री घोड़ा वास्तविक रूप में मछली है। सबसे बड़ा स्तनपायी कौन सा जीव, जीव है? तो ये है सबसे बड़ा स्तनपायी व्हेल मछली है। व्हेल प्राणी स्तनपायी वर्ग के अंतर्गत शामिल किया जाता है। दोस्तों शार्क, स्क्विड, ऑक्टोपस और व्हेल में से स्तनपायी कौन है? तो व्हेल जो है वो स्तनपायी समूह के अंतर्गत शामिल है। अगला प्रश्न है, finback whale, blue whale, sperm whale तथा हम्पबैक व्हेल प्रजातियों में से दांत वाली व्हेलों में विशालतम कौन है? तो दांत वाली व्हेलों में विशालतम स्पर्म व्हेल है। एकिडना, कंगारू, सेही तथा व्हेल में से वो जो अंडे देता है और सीधे बच्चे नहीं देता है। तो देखिए ये स्तनधारी है एकिडना, ये अंडे देता है और बच्चे सीधे बच्चे नहीं देता है। उड़ने वाला स्तनपायी जंतु कौन सा है? तो चमगादड़ यानी बैट जो है वो उड़ने वाला स्तनपायी जंतु है। ये उड़ने वाले जीवों में से वह पक्षी जो पक्षी वर्ग में नहीं आता है। उड़ने वाले जीवों में वह जो पक्षी वर्ग में नहीं बल्कि स्तनपायी वर्ग में आता है वो है चमगादड़। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, वर्गिकी यानी जो हमारा जीवों का विभाजन या उनका अध्ययन, विभाजन का अध्ययन या उनके अलग-अलग गुणों और प्रकारों का अध्ययन वर्गिकी के अंतर्गत किया जाता है। तो वर्गिकी से संबंधित जो अगला प्रश्न है, समुद्री गाय, समुद्री घोड़ा और समुद्री सिंह में से स्तनधारी कौन है? समुद्री गाय और समुद्री सिंह जो हैं वो स्तनपायी हैं। डॉल्फिन वर्गीकृत किए जाते हैं, डॉल्फिन स्तनी वर्ग में आते हैं। सील एक स्तनपायी है। और एम्फीबिया क्या बताता है? तो दोस्तों एम्फीबिया जो होता है वो जल और स्थल दोनों पर रह सकने वाले जंतुओं के बारे में जानकारी देता है। मेढक जो है एम्फीबिया है, उभयचर जो जल और थल दोनों पर रह सकता है। अगला प्रश्न है, वह गुण जो मनुष्य को अन्य सभी वानर गुणों से पृथक करता है, यह है जानने की इच्छा प्रकट करना। अगला प्रश्न है, गिब्बन, गोरिल्ला, लंगूर और ओरंग उटांग में से कपि कौन नहीं है? तो लंगूर जो है वो कपि नहीं है। मानव के जैसा लघुतम जो कपि है वो कौन सा है? तो मानव सदृश लघुतम कपि गिब्बन है, कई बार परीक्षाओं में पूछा है। अगला प्रश्न है, गाय, बकरी, भेड़ और हिरन में से नील गाय किस कुल में आती है? तो नील गाय दोस्तों हिरन कुल में शामिल है। ऑक्टोपस क्या है? तो ऑक्टोपस एक मृदुकवची मोलस्क है। सबसे बड़ा अकशेरुकी है स्क्विड। स्क्विड जो है वो सबसे बड़ा अकशेरुकी जंतु है। अगला प्रश्न है दोस्तों, केकड़ा, बरूथी, बिच्छू और मकड़ी में से वह जीव जो अन्य तीन जीवों के वर्ग का नहीं है, तो ये केकड़ा है। व्हाइट लेग हार्न एक किस्म है कुक्कुटों की, मुर्गों की एक किस्म है दोस्तों व्हाइट लेग हार्न। और टिक और माइट वास्तव में क्या होते हैं? टिक और माइट वास्तव में मकड़ी वंशी होते हैं। जुगनू क्या होता है? जुगनू एक कीट है। अगला प्रश्न है, खटमल, मकड़ी, घरेलू मक्खी और मच्छर में से जो कीट नहीं है, तो मकड़ी कीट नहीं है। मकड़ी कीट से भिन्न होती है क्योंकि मकड़ी में आठ टांगे पाई जाती हैं। दोस्तों कीट वर्ग की तीन जोड़ी टांगे यानी छह पैर होते हैं, जबकि मकड़ी में आठ टांगे पाई जाती हैं।
तितली, तिलचट्टा, मच्छर और मकड़ी में कीट नहीं है, तो मकड़ी जो है वो कीट वर्ग में शामिल नहीं किया जाता है। वह ग्रुप जिसके जंतु प्रायः रात्रिचर होते हैं, तो ये है मच्छर, चमगादड़ और उल्लू। अगला प्रश्न है मच्छरों के बारे में सही कथन। तो मच्छरों के बारे में सही कथन है केवल मादा रक्त चूसती है और नर के अपेक्षा मादा के डैने बड़े होते हैं। अगला प्रश्न है मोलाक, ऊंट, जेब्रा तथा यूरोमैस्टिक्स में से वह प्राणी जो अपने आंत्र में जल का संग्रहण करता है, ये ऊंट है। और सर्पों की विष ग्रंथियां किसकी समांग हैं? कशेरुकी प्राणियों की लार ग्रंथियों के समान सर्पों की विष ग्रंथियां होती हैं। अगला प्रश्न है सांप के जहरीले विषदंत जो रूपांतरित होते हैं, तो ये जंभिका दंत के रूप में रूपांतरित होते हैं सांप के जहरीले विषदंत। चट्टान पर उगने वाले पादप क्या कहलाते हैं? शैलोद्भिद कहलाते हैं चट्टान पर उगने वाले पादप। दोस्तों पैशन फ्लावर पादप, घटपर्णी, रात की रानी और फ्लेम ऑफ द फॉरेस्ट में से जो है, फ्लेम ऑफ द फॉरेस्ट में से कीटहारी पादप कौन सा है? तो ये घटपर्णी है। और घटपर्णी के स्तंभ, पत्ता, अनुपर्ण और पर्णवृंत भागों में से वह जो घट में रूपांतरित होता है, तो पत्ता जो भाग होता है घटपर्णी का, जो पौधे का पत्ता है वो घट के रूप में रूपांतरित होता है और जो कीटों को अपनी ओर आकर्षित करके उनको अपना भोजन बनाता है। सुमेलन करना है दोस्तों। इष्ट किण्वन में प्रयुक्त होता है, कैसीन दुग्ध प्रोटीन को कहा जाता है, एलोवेरा एक आवृत बीजी है और घटपर्णी जो है वो प्रकाश संश्लेषण जो क्रिया है वो उससे संबंधित है। अगला प्रश्न है निफेंथिस खासियाना जिसका नाम है घटपर्णी, एक दुर्लभ और आपातीय पौधा, ये कहाँ पाया जाता है? तो भारत में घटपर्णी पौधा मेघालय में पाया जाता है। पौधे का वह भाग जिससे हल्दी प्राप्त होती है वो तना है और हल्दी के पौधे का खाने लायक भाग प्रकंद होता है। फलों का वह भाग जिसमें लीची को रखा जा सकता है, तो दोस्तों लीची को ड्रूप फल के अंतर्गत रखा जाता है। और अगला प्रश्न है यदि किसी उभयलिंगी पुष्प में पुमंग और जायांग अलग-अलग समय पर परिपक्व होते हैं तो इस तथ्य को क्या कहा जाएगा? इसको भिन्न काल पक्वता कहा जाता है। आलू, शकरकंद, बंडा और जिमीकंद अधोभूमि उत्पादित सब्जियों में से रूपांतरित जड़ कौन सी है? तो शकरकंद एक रूपांतरित जड़ है। गन्ना, अदरक, आलू और शकरकंद में से वह जिसका संग्रह अंग तना नहीं है, तो ये है शकरकंद। शकरकंद जड़ है, तना नहीं है। शलजम, अदरक, गाजर और शकरकंद में से वह जो तना है, तो अदरक तना के अंतर्गत शामिल होता है। आइए अगला प्रश्न सुमेलन से संबंधित है। ये है दोस्तों प्रकंद। अदरक का प्रकंद वाला भाग प्रयोग किया जाता है। स्तंभ कंद आलू, शल्क कंद के अंतर्गत लहसुन और घन कंद जिमी कंद यानी सूरन को शामिल किया जाता है।
गाजर, शकरकंद, नारियल और आलू में से रूपांतरित स्तंभ कौन सा है? तो ये है आलू। आलू एक कंद है। अगला प्रश्न है, जैव उर्वरक प्रवाल मूल, लाइकेन और कवक मूल में से वह जो कवकों और उच्चतर पादपों की जड़ों के बीच उपयोगी प्रकार्यक सहचर्य है वह है कवक मूल। और फलीदार पादपों की जड़ों में उपस्थित गांठों में पाए जाने वाले नत्रजन स्थिरीकरण जीवाणु क्या होते हैं? तो दोस्तों ये सहजीवी होते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, ये है मटर पौधा है, तो मटर शाक कुल का पौधा है। तना काट आमतौर से प्रयोग किया जाता है गन्ना संवर्धन के लिए। लौंग क्या है? तो लौंग बंद कलियां होती हैं। जीरा, लौंग, काली मिर्च और हल्दी में से वह जो पुष्प कलिका होती है तो लौंग एक पुष्प कलिका होती है। लौंग शुष्क पुष्प कली से प्राप्त होते हैं। सुमेलन करना है अदरक, राइजो, राइजोम, केसर, पुष्प की वर्तिका और वर्तिकाग्र, अफीम, अफीम की डूडी और सन जो है वो तने से प्राप्त होता है। केसर किसका सूखा मिश्रण है? तो दोस्तों फूल के बीज बनने वाले भागों का सूखा मिश्रण होता है केसर। अगला प्रश्न है, सुमेलन करना है अदरक, प्रकंद, प्याज, मांसलपर्ण, आलू, रूपांतरित तना और नारियल जो है भ्रूणपोष खाने वाला भाग होता है। तना, बीज, जड़ तथा फल में से आलू का खाने योग्य भाग कौन सा है? तो आलू का खाने योग्य भाग तना होता है। आलू, मूली, भिंडी और शकरकंद में से फल कौन सा है? भिंडी एक फल है। कार्क किससे प्राप्त होता है? क्वैकर्स सुबर नामक पेड़ से कार्क प्राप्त होता है। लहसुन की अभिलाक्षणिक गंध का कारण क्या है? दोस्तों लहसुन में जो तीखी गंध होती है उसका कारण सल्फर के यौगिक होते हैं। अगला प्रश्न है, प्याज के छिलके उतारने पर आंसू आते हैं क्योंकि प्याज निष्कासित करते हैं सल्फेनिक अम्ल। प्याज से सल्फेनिक अम्ल निष्कर्षित होती है इसलिए उसके छिलके उतारने पर आंसू निकलने लगते हैं। अगला प्रश्न है, जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग कौन सा है? ये पुष्प होता है। और मिर्च की तीक्ष्णता का कारण कौन सा है? कैप्सेसिन की उपस्थिति मिर्च की तीक्ष्णता का कारण होता है। दोस्तों लाल मिर्च तीखी होती है क्योंकि उसमें कैप्सेसिन नामक रसायन उपस्थित होता है। अगला प्रश्न है, रेशम का कीड़ा यानी सिल्क वर्म अपने जीवन चक्र के जिस चरण में वाणिज्यिक तंतु पैदा करता है वो कौन सा है? तो वो है कोशित यानी प्यूपा चरण में वो वाणिज्यिक तंतु फाइबर ऑफ कॉमर्स पैदा करता है। रेशम कीट जिन पर पनपता है वे क्या हैं? वे सहतूत की पत्तियां होती हैं। कुनैन जो मलेरिया के लिए एक प्रमुख औषधि है किससे प्राप्त होती है? आवृत बीज पीदी, आवृत बीजी पादप से प्राप्त होता है कुनैन। और मलेरिया रोग की प्रभावी औषधि कुनैन का निर्माण किससे किया जाता है? ये सिनकोना की छाल से कुनैन का निर्माण किया जाता है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, मलेरिया निदान हेतु आर्टीथर, आर्टीथर नामक औषधि किससे प्राप्त होती है? ये बीजीय पादप से। और सिनकोना की छाल से प्राप्त औषधि को मलेरिया के उपचार के लिए प्रयुक्त किया जाता था। जिस कृत्रिम औषधि ने इस प्राकृतिक उत्पाद को प्रतिस्थापित किया है वो है क्लोरोक्विन। अब क्लोरोक्विन का उपचार, क्लोरोक्विन दवा को मलेरिया के उपचार के रूप में प्रयोग किया जाता है। लाइकेन, प्रोटोजोआ, साइनो जीवाणु और डायटम में से जीवों का वह समूह जिसका डूबने से हुई मृत्यु का पता लगाने में महत्व है, तो ये डायटम है। सहतूत का फल क्या होता है? सोरोसिस होता है। सन, पटसन, जूट और कपास में से वह जो पौधे के तने का उत्पाद नहीं है, तो कपास पौधे के तने का उत्पाद नहीं है, बल्कि कपास फलों का उत्पाद होता है, बीजों का। लेग हीमोग्लोबिन कहाँ पाई जाती है? लेग्यूम मूल ग्रंथियों में लेग हीमोग्लोबिन पाई जाती है। बौना गेहूं, संकर मक्का, ट्रिटिकेल और सोयाबीन में से वह जो मानव निर्मित धान्य है और जो प्रकृति में नहीं पाया जाता, ये ट्रिटिकेल है। कैनोला मानव उपभोग के लिए उगाई गई विशिष्ट प्रकार की तिलहन सरसों की किस्मों को निर्दिष्ट करता है। इनकी विशेषता क्या है? तो दोस्तों इनके तेल में इरुसिक अम्ल की बहुत अल्प मात्रा होती है। सूक्ष्म जीवाणु या बैक्टीरिया को किससे देखा जाता है? कंपाउंड खुर्दबीन द्वारा जो है संयुक्त सूक्ष्मदर्शी द्वारा बैक्टीरिया को देखा जा सकता है। स्पंजी टिश्यू या स्पंजी ऊतक एक ऐसी गंभीर समस्या है जिसके कारण आम की प्रजाति का निर्यात प्रभावित हो रहा है। वो आम की कौन सी प्रजाति है? ये है अल्फांसो प्रजाति, जो स्पंजी ऊतक से इसका निर्यात प्रभावित हो रहा है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कथन कारण से संबंधित कुछ जीवाणु अपना भोजन संश्लेषित कर सकते हैं। कारण है इन जीवाणुओं में हरा पदार्थ जो हरित लवक कहलाता है पाया जाता है। तो ए सही है लेकिन आर गलत है, जीवाणुओं में हरित लवक नहीं होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, आ, कथन कारण से संबंधित कथन है मरुस्थली पौधों के जड़ तंत्र काफ़ी लंबे होते हैं, सही है। और कारण है मृदा का उच्च तापमान जड़ विकास को प्रोत्साहित करता है। तो कारण आपका गलत है, मृदा का उच्च तापमान नहीं बल्कि इन पौधों द्वारा जल की खोज इनके जड़ों को अत्यधिक गहराई तक ले जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, मरुस्थली पौधों की जड़ें लंबी होती हैं, इसका कारण क्या है? तो जड़ें पानी की तलाश में लंबी हो जाती हैं। मरुस्थल में फ्रिएटोफाइट्स मिलते हैं, यानी ऐसे पादप जिनमें लंबी 20 से 30 फीट मूसला जड़ें होती हैं, इनको फ्रिएटोफाइट्स कहा जाता है। शुष्क जलवायु के भली भांति अनुकूलित पेड़ पौधों को क्या कहा जाता है? इनको मरुद्भुत या जीरोफाइट्स कहा जाता है। और मरुभूमि के पादप अधिकतर मांसल होते हैं। ऐसे पौधे जो नमक युक्त मिट्टी में उगते हैं उनको हेलोफाइट कहा जाता है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, कुछ कथन हैं, इन पे विचार करना है। सही कथन कौन-कौन से हैं? तो सही कथन है जेली रुदन का कारण अम्ल की अधिकता है और सुसुप्तावस्था तोड़ने वाला हाई हार्मोन जो है वो साइटोकाइनिन है। एपीफाइट्स वे पौधे होते हैं जो अन्य पौधों पर निर्भर होते हैं, तो ये यांत्रिक अवलंब के लिए एपीफाइट्स पौधे अन्य पौधों पर निर्भर होते हैं। जल की अधिकतम मात्रा जिसकी पौधों को आवश्यकता होती है वह उसे अवशोषित करते हैं जड़ों के बालों से। मूल रोम जिन्हें कहा जाता है, इसके द्वारा जल की अधिकतम मात्रा को पौधे अवशोषित करते हैं। हाइड्रोफाइट किसे कहते हैं? तो एक जलीय पौधे को हाइड्रोफाइट कहा जाता है। और पौधों द्वारा ली गई विकिरण ऊर्जा का परिणाम क्या होता है? जल का प्रकाशीय अपघटन होता है। अगला प्रश्न, सही सुमेलन करना है दोस्तों। स्वजीवी तो ये उत्पादक होते हैं, परोपजीवी उपभोक्ता होते हैं और मृतोपजीवी के अंतर्गत विबंधक या जो हमारे जीवाणु या विषाणु होते हैं उनको रखा जाता है। प्रथम पोषक स्तर के अंतर्गत कौन आता है? हरे पौधे प्रथम पोषक स्तर के अंतर्गत आते हैं। आर्कियोबैक्टीरिया, आर्कीबैक्टीरिया के एक समूह का उत्पादन के लिए उपयोग में लाया जाता है मीथेन के। अधिकांश कीट श्वसन करते हैं वातक तंत्र से और जमी हुई झील के अंदर मछलियां जीवित रह जाती हैं क्योंकि तलों के निकट पानी नहीं जमता है। अगला प्रश्न है, जल से बाहर निकाल ली जाने पर मछलियां मर जाती हैं, उसका कारण है वे श्वास नहीं ले पाती हैं। मछलियों में सामान्यतः श्वसन किससे होता है? गिल या गलफड़ों के द्वारा। और सेब के फल में लाली का कारण क्या है? एंथोसाइनिन नामक वर्णन जल के सेब के फल में लाली का कारण होता है। टमाटर में लाल रंग का कारण ये लाइकोपीन वर्णक होता है। पपीते में पीले रंग का कारण कैरिका जैंथिन के कारण होता है। और अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल में हमारे वैज्ञानिकों ने केले के पौधे की एक नई और भिन्न जात की खोज की है जिसकी ऊंचाई लगभग 11 मीटर तक जाती है और उसका फल का गूदा नारंगी रंग का है। ये भारत के किस भाग में खोजी गई है? तो ये अंडमान द्वीप में खोजी गई है। जीवित प्राणियों का वह समूह जो एक ही स्पीशीज से संबंधित है, यह है चीनी, अमेरिकी, भारतीय और काले अफ्रीकी, ये एक ही स्पीशीज से संबंधित हैं। खमीर किसका उदाहरण है? तो दोस्तों खमीर या ईस्ट कवक का उदाहरण है। ईस्ट और मशरूम क्या हैं? तो ये फफूंद या फंगी जिनको कहा जाता है, ईस्ट और मशरूम फफूंद हैं। और रसेदार सब्जी में प्रयोग होने वाला मशरूम क्या होता है? ये कवक है। कपास का मुख्य घटक क्या होता है? कपास का मुख्य घटक सेलुलोज होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, लाइकेन मिश्रित जीव है जो बने होते हैं कवक और शैवाल से। इसके अलावा देखिए लाइकेन जो एक नग्न चट्टान पर भी पारिस्थितिक अनुक्रम को प्रारंभ करने में सक्षम है, वास्तव में सहजीवी साहचर्य है शैवाल और कवक का। तो शैवाल और कवक के बीच सहजीवी संबंध का जो प्रदर्शक लाइकेन होता है। नोस्कापिन किससे प्राप्त होता है? तो दोस्तों नोस्कापिन जो है वो पोस्ता यानी पापी से प्राप्त होता है। हेरोइन किससे प्राप्त होती है? अफीम पोस्ता से। और मार्फिन, मार्फिन फल से प्राप्त होता है। अफीम किससे प्राप्त किया जाता है? दोस्तों बिना पके फल के लेटेक्स से अफीम प्राप्त किया जाता है। अफीम पोस्ता पौधे के अधपके फल से प्राप्त होता है। और अफीम का मुख्य अवयव क्या होता है? ये है मार्फिन। मार्फिन जो है अफीम का मुख्य अवयव होता है। अब आइए देखते हैं आनुवांशिकता यानी जेनेटिक्स से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। आनुवांशिकता का जनक किसे माना जाता है? दोस्तों वर्तमान आनुवांशिक विज्ञान के जनक ग्रेगर जॉन मेंडल हैं। आनुवांशिकता के जनक के रूप में जी जे मेंडल का नाम विख्यात है। अगला प्रश्न है, मेंडल ने अपने वंशागत नियमों को प्रतिपादित करने के लिए किस जीवधारी का उपयोग किया था? तो वो है दोस्तों मटर के पौधे का। मेंडल के आनुवांशिकता सिद्धांत किस पर आधारित है? लैंगिक जनन पर। और जीनोम चित्रण या जीनोम मैपिंग का संबंध किससे है? जीन्स के चित्रण से। जीवों में आनुवांशिक लक्षण संतान में लाए जाते हैं क्रोमोसोम के द्वारा। क्रोमोसोम के द्वारा जीवों में आनुवांशिक लक्षण संतान में स्थानांतरित होते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, हमारे शरीर में आनुवांशिकता की इकाई क्या है? तो ये इकाई जीन होती है। प्लवमान जीन यानी जंपिंग जीन का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? बारबरा मैक्लिनटाक ने जंपिंग जीन का सिद्धांत प्रतिपादित किया था। डीएनए में उपलब्ध वह यौगिक जो अमीनो अम्ल नहीं बनाता है, ये है टायरोसिन। और डीएनए में मौजूद शर्करा क्या होती है? डीऑक्सीराइबोज शर्करा डीएनए में मौजूद होती है। कार्बन चौदह समस्थानिक का उपयोग करके अनुष्ठान जो अनुसंधान करने वाले, तो ये है दोस्तों एक्सरे तकनीकज्ञ। जो कार्बन चौदह का प्रयोग करके अनुसंधान करने वाले होते हैं वो एक्सरे टेक्नीशियन होते हैं, जो कार्बन चौदह का प्रयोग करके अनुसंधान करते हैं। अब आइए देखते हैं जैव उर्वरक यानी बायो फर्टिलाइजर से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। दोस्तों प्रश्न है एजोला, नील हरित शैवाल, अल्फा अल्फा, इनमें से किसका उपयोग जैव उर्वरक के रूप में किया जाता है? तो एजोला और नील हरित शैवाल का प्रयोग, एक और दो ऑप्शन सही है, इनका प्रयोग जैव उर्वरक के रूप में किया जाता है। ईस्ट, क्लोरेला, एजोला और मोल्ड में से एक जैव उर्वरक का स्रोत है, तो एजोला जो है वो जैव उर्वरक का स्रोत है।
यूरिया टू फोर डी, स्ट्रेप्टोसाइक्लिन तथा एजोला में से जैविक उर्वरक कौन है? एजोला। और पशुओं विशेषतः दुधारू गोवंश के अनुपूरक भोजन के रूप में जैव उर्वरक प्रयोग किया जाता है, ये है एजोला जैव उर्वरक। अगला प्रश्न सुमेलन से संबंधित है दोस्तों, सही सुमेलन आपको करना है। तो ऐसे देखिए, नील हरित शैवाल ये जैव उर्वरक होता है, क्रायोसोपा माहो नियंत्रक है, बायो 902 सरसों का कायक्लोन है और एजेटोबैक्टर एक जीवाणु होता है। अगला प्रश्न है, वह फसल जिसमें नील हरित शैवाल मुख्यतः जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग होती है वो धान की फसल है। और नील हरित शैवाल का उपयोग नत्रजन आपूर्ति के लिए किस फसल में किया जाता है? तो ये दोस्तों धान की फसल में किया जाता है। एजोला एक अच्छा उर्वरक होता है, नील हरित शैवाल के साथ मिलाकर एजोला को अच्छा जैव उर्वरक बनाया जाता है। एजोला बहुधा जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों नील हरित शैवाल इसका सहचारी है, इसलिए एजोला जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है। एजोला क्या है? तो एजोला एक जलीय फर्न है और वह जलीय फर्न जिसे जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है ये एजोला है। दोस्तों अगला प्रश्न है, साइनोबैक्टीरिया, प्रोटोजोआ और विषाणु में से वह जो जैव उर्वरक के रूप में प्रयुक्त होते हैं वो हैं साइनोबैक्टीरिया। अगला प्रश्न है, फसलोत्पादन में नत्रजन उपयोग क्षमता की वृद्धि की जा सकती है उर्वरक की मात्रा के बार बार प्रयोग द्वारा, नत्रजन अवरोधक के प्रयोग द्वारा और नत्रजन धीरे धीरे छोड़ने वाली उर्वरकों के प्रयोग द्वारा फसलोत्पादन में नत्रजन उपयोग क्षमता बढ़ाई जा सकती है। अगला प्रश्न है, सोयाबीन में नत्रजन स्थिरीकरण यानी नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए जिम्मेदार बैक्टीरिया कौन सा है? यह है राइजोबियम जैपोनिकम। राइजोबियम जैपोनिकम ये सोयाबीन में नत्रजन स्थिरीकरण के लिए आवश्यक है। और अंतिम प्रश्न आज की वीडियो का, जो समसामयिक घटना चक्र द्वारा प्रकाशित जीएस पॉइंटर का जीव विज्ञान है, इसके भाग एक का अंतिम प्रश्न है, टू फोर डी क्या है? तो टू फोर डी एक रसायन है जो खरपतवार नाशी के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, इसमें आपने देखा समसामयिक घटना चक्र द्वारा प्रकाशित जीएस पॉइंटर के जीव विज्ञान यानी बायोलॉजी का भाग एक, और इसमें आपने जीव विज्ञान के प्रमुख शाखाएं, वर्गीकरण, जैव विकास, आनुवांशिकता और जैव उर्वरकों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में पढ़ा। ये प्रश्न परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, आप इनको तैयार कर लीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।